दोस्तों, ShareTreck में आपका स्वागत है। मैं राज बोल रहा हूँ। ये जो वीडियो है ये पहले हमारे मेंबर्स के पास जाएगा। मैं मेंबर्स को thanks कहना चाहता हूँ। जैसे आप नीचे स्क्रॉलिंग बार में देख रहे हैं, ये सब हमारे मेंबर्स हैं जो इस चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। इनके सौजन्य से ये वीडियो मैं बना पा रहा हूँ। तो आज मैं एक नए सीरीज़ की शुरुआत कर रहा हूँ। ये है गिलियड सायेन्सेस नाम की एक कंपनी के बारे में। कुछ दिनों पहले मैंने हमारे इंग्लिश चैनल में गिलियड सायेन्सेस के बारे में हमारे निवेशकों को बता रहा था कि वो कंपनी कितनी अच्छी है और उसमें प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है, उसका शेयर प्राइस क्या होना चाहिए वगैरह। तब मैंने देखा था कि उस कंपनी का मेडिसिन्स जो है, अप्रूव्ड मेडिसिन्स का लिस्ट जो है, उसमें hiv के बहुत सारे मेडिसिन है। इनफैक्ट 12 मेडिसिन्स है उसके लिए। और मैंने ये भी देखा कि उसके पाइपलाइन में भी बहुत सारे आइटम्स हैं। जो ये पाइपलाइन का मतलब है जो थेरेपीज क्लिनिकल ट्रायल या क्लिनिकल ट्रायल के पहले के स्टेज में है, वहाँ भी उसके पास बहुत सारे मेडिसिन्स है। इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इसके बारे में hiv video भी बनाए जिसमें इनके पूरे के पूरे 12 अप्रूव्ड मेडिसिन जो है उसके बारे में पहले बात करते हैं, फिर उसके बाद वो जो रिसर्च में जो है hiv medicine उसके बारे में बात करेंगे। तो जो कि ये कंपनी काफ़ी बड़ी है और बड़ी इंटरेस्टिंग है और इसके पास 12 मेडिसिन है अप्रूव्ड और बहुत सारे हैं रिसर्च में। तो एक वीडियो में ये करना बहुत मुश्किल है, तो इसलिए मुझे एक से ज़्यादा वीडियो की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसका जो स्ट्रक्चर मैंने ऐसा बनाया है कि आज मैं 6 मेडिसिन का इंट्रोडक्शन दूंगा। इंट्रोडक्शन का मतलब है मेडिसिन का नाम क्या है, वो उसका क्या डोसेज है, वो अकेले लिया जाता है कि दूसरे मेडिसिन के साथ लिया जाता है, और उसका यूएसए में क्या प्राइस है। क्योंकि गिलियड के जितने मेडिसिन है सारे के सारे यूएसए में मिलते हैं, लेकिन उसके बहुत सारे मेडिसिन यूएसए के बाहर नहीं मिलते। लेकिन दोस्तों, आप लोग को ये वीडियो बताने का मकसद ये है कि आपको पता चले कि दुनिया में ये दवाइयाँ हैं और कभी ना कभी तो वो इंडिया पहुँचेगी। तो ये डिटेल के लिए। और आप में से कोई अगर इंपोर्ट करता है, कुछ करता है कोई डॉक्टर के थ्रू या कुछ, तो उसके लिए भी आपको नॉलेज मिल जाएगा कि क्या क्या अवेलेबल है। वो हिसाब से मैं बना रहा हूँ। और ऐसे भी कोई काम नहीं आए तो भी knowledge is always good. Knowledge, जानकारी रखना बहुत अच्छा होता है। तो उस तरह से आप समझ लीजिए। तो चलो हम शुरुआत करते हैं आज के प्रोग्राम का। दोस्तों, शुरू करें इसके पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं कि हो सके तो आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब हो जाइए और नोटिफाई बटन दबा दीजिए। और आपसे अगर हो सके तो ये महीने का अंत आ रहा है अभी, तो आप मेंबरशिप में ज्वाइन करने की तैयारी करें और हमारे जो बाकी सपोर्टर्स हैं उनके साथ शामिल हो जाए। तो दोस्तों, आज ये जो वीडियो है आज का, ये गिलियड साइंसेस नाम के एक अमेरिकन कंपनी के बारे में है। उनके पास एक डज़न HIV medication है और उस लिस्ट 12 जो है, 12 का 12 एक वीडियो में डालूँ तो बहुत कंफ्यूजिंग हो जाएगा। तो ये वीडियो जो है ये पार्ट 1 है। पार्ट 1 ऑफ 4 या 5 वीडियो होगा। पार्ट 1 में हम 6 मेडिसिन के बारे में बात कर रहे हैं, पार्ट 2 में बाकी के 6 के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद जो उसके रिसर्च में है वो मेडिसिन के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद हर एक मेडिसिन जो है, ये 12 मेडिसिन में से हर एक मेडिसिन का किस तरह से वो आपके बॉडी में काम करता है उसके बारे में मैं आपको एक एक वीडियो बना के सुनाऊंगा, यानी कि 12 वीडियोस उसके होंगे। ठीक है, तो ये मेरा प्लान है। लेकिन इसके बीच में अगर कोई दिलचस्प नया डेवलपमेंट आया या AGT या EBT या तेल अवीव वैक्सीन, किसी का भी कोई समाचार आया तो एक एक एक्स्ट्रा वीडियो हो जाएगा आपके लिए, समझ गए ना। तो इस कंपनी पे ध्यान देने की वजह से कुछ हमारा छूट नहीं रहा है। और मुझे एक और वीडियो बनानी है लेनाकैपाविर के बारे में, क्योंकि हमारे एक सब्सक्राइबर जो है देवजीत, उन्होंने रिक्वेस्ट किया था, तो वो भी मैं लिस्ट में रखा हूँ, तो जल्दी से जल्दी उसका भी मैं एक वीडियो बनाऊँगा। तो दोस्तों, ये गिलियड सायेन्सेस जो है US based company है और US में उसके 12 मेडिसिन मिलते हैं जो HIV के लिए। उसमें सबसे पहला मेडिसिन है बिक्टार्वी, और बिक्टार्वी जो है ये प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है। ये HIV-1 के लिए इस्तेमाल किया जाता है अडल्ट्स और यानी कि बच्चे और अडल्ट्स जिसका वज़न 31 पाउंड यानी कि 14 किलो से ऊपर जिसका हो वज़न, उसके ऊपर इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि ये जो दवाई है इसको 14 किलो से नीचे वाले किसी इंसान के ऊपर ट्रायल नहीं किया है, तो जब उसकी ट्रायल हो जाएगी तो शायद उसके लिए भी मिल सकती है। इसका भाव जो है यूएस में $4006 है 30 टैबलेट के लिए, और डोसेज जो है वो फिजिशियन बताएगा, यानी कि आपका जो मेडिकल डॉक्टर है वो बताएगा। और इसका टैबलेट्स का जो mg size है उसमें भी थोड़ी डिफरेंस होती है। तो ये इन्फॉर्मेशन है हमारे पास बिक्टार्वी के बारे में यूएस में। ये इंडिया में शायद नहीं मिलता है, मुझे पता नहीं है, और कब मिलने वाला है वो भी पता नहीं है, क्योंकि आप अगले बार पूछोगे कि भाई इंडिया में कब आएगा तो उसकी कोई जानकारी नहीं है। और जानकारी इसलिए नहीं है क्योंकि कंपनी भी बताती नहीं है और इंडिया में भी अप्रूवल होना चाहिए, अप्रूवल के बिना नहीं होगा, तो मिनिस्ट्री में पता लगाना पड़ेगा उसके लिए। और आप तो जानते हैं मिनिस्ट्री में से इंफॉर्मेशन निकालना कितना मुश्किल है, और यहाँ टोरंटो में बैठ के मैं निकाल नहीं पाऊँगा। मैं चाहता हूँ कि आप लोग में से कोई वॉलंटियर करे मुझे मदद करने के लिए, तो आप मिनिस्ट्री के पास से इन्फॉर्मेशन लेके दे सकते हैं और मैं चैनल में आपके नाम से बता सकता हूँ। तो आप सोचिए, अगर हो सके तो फिर मुझे raj@sharetrek.ca में रिप्लाई कीजिए और मैं आपके साथ संपर्क करूँगा। दूसरा मेडिसिन है कॉम्प्लेरा, COMPLERA, Complera। Complera. Complera जो है ये कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। इसके अंदर दो nucleoside analogue HIV-1 reverse transcriptase inhibitor है और एक non nucleoside reverse transcriptase inhibitor है, जिसके बारे में मैंने पहले बात कर चुका हूँ, रिल्पिविराइन। तो इसमें रिल्पिविराइन है और दो और दवाई की मिक्सचर है। और ये जो है ये HIV-1 infection जिस पेशेंट को है उसको दी जाती है और उसका वज़न कम से कम 35 किलो होना चाहिए और उसको अभी तक कोई और HIV treatment नहीं दिया हो और उसका ब्लड में 100,000 वायरस कॉपीज़ पर ml से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उससे कम ही रहना चाहिए, तो फिर वो ये दवा ले सकता है। या जो ऑलरेडी एंटी रेट्रोवायरल में है और उसके शरीर के अंदर जो उसके ब्लड के अंदर जो वायरल लोड है वो 50 कॉपी पर मिलीलीटर से नीचे है और स्टेबल है और 6 महीने तक उसका अभी तक कोई ट्रीटमेंट में व्यत्यय या कोई फेलियर नहीं हुआ है और कोई मेडिसिन चेंज नहीं हुआ है, तो उसको कॉम्प्लेरा दे सकते हैं और कॉम्प्लेरा उसके लिए कंटिन्यू हो जाएगा। और ये कॉम्प्लेरा जो है इसका भाव है 3647 US dollars 30 tablet के लिए और डोसेज जो है हर रोज़ एक टैबलेट खाने का डोसेज है इसमें। तीसरी दवाई है डेस्कोवी, DESCOVY। Descovy जो है ये एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है। उसको दो अलग अलग तरह से इस्तेमाल किया जाता है। पहला है HIV-1 infection जो अडल्ट्स और बच्चे में हुआ है, जिसका वजन कम से कम 35 किलो है, यानी कि 35 किलो के ऊपर वजन है, उनके ऊपर किया जा सकता है। और दूसरा है बच्चे जिसका वजन कम से कम 14 पाउंड है या 14 किलो है और 35 किलो से कम है, यानी कि 14 और 35 किलो के बीच में जो बच्चे हैं जिनका वजन 14 और 35 किलोग्राम के बीच में है, उनको कोई चुने हुए और HIV medicine के साथ ये मेडिसिन दिया जा सकता है। और डॉक्टर जो है उसको पता है इसको किस मेडिसिन के साथ देना चाहिए। और इसे प्री एक्सपोजर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, HIV-1 होने का रिस्क से बचाने के लिए अडल्ट्स में जिनका वजन 35 किलो, अडल्ट्स और बच्चों में जिनका वजन 35 किलो से ज़्यादा है। तो ये पता नहीं है कि डेस्कोवी कितना इफ़ेक्टिव है HIV-1 का रिस्क कम करने के लिए हर एक अलग अलग तरीके से जो इन्फेक्शन होता है उस पर, लेकिन इतना तो पता है कि इसकी वजह से रिस्क कम हो जाता है। तो HIV लगने का रिस्क कई कई तरह से होती है, माँ से बच्चे को पैदा होने के टाइम या पैदा होने के पहले, और तरह तरह से HIV का रिस्क होता है। तो ये किस तरह का रिस्क को संभालता है इसके बारे में पता नहीं है, डिटेल नहीं है हमारे पास। और डेस्कोवी जो है उसको जो फीमेल पैदा हुए हैं, यानी कि जो ट्रांस लोग रहते हैं जिनको फीमेल असाइन किया है सेक्स बर्थ में, उनको इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये दवाई उनके ऊपर काम नहीं करेगी। तो ये जो डेस्कोवी है इसका लिस्ट प्राइस है 2159 पर मंथ, लेकिन यूएस में बहुत सारे स्कीम्स है जिसकी वजह से पेशेंट को $9 हर महीना के भाव में ये मिल जाता है। और आप देखोगे दोस्तों कि जो भी दवाई अकेले HIV का सामना करता है वो 4000 के आसपास है। जैसे जैसे उसके साथ दूसरी दवाइयाँ लगानी पड़ती है तो उसका प्राइस कम होता है। मेरे हिसाब से ऐसा है कि यूएस में hiv का पूरा एक कोर्स hiv prevention के लिए $4000 लगेगा। अगर एक दवा खुद अकेले से काम नहीं कर सकता तो उसको वो 4000 के अंदर ही रहना पड़ता है, ताकि उसके साथ जो दूसरी दवाइयाँ लेते हैं उसका भाव सब मिला के 4000 के आसपास होना चाहिए महीने का। तो इस तरह से समझता हूँ मैं। एमट्रीवा नाम का एक और दवा है, ये चौथी दवाई है ये गिलियड सायेन्सेस के पोर्टफोलियो में hiv के लिए। एमट्रीवा जो है ये भी प्रिस्क्रिप्शन दवाई है, ये कॉम्बिनेशन में ली जाती है दूसरी एंटी रेट्रोवायरल दवाई के साथ hiv को फाइट करने के लिए। इसको दूसरी मेडिकेशन के साथ लेते हैं और ये जो है हर रोज़ एक टैबलेट खाना पड़ता है और इसका भाव है $574 30 टैबलेट्स के लिए। और डॉक्टर जो है वो बताएगा इसे किसके साथ लेना है और कब तक लेना है और किस तरह से शुरुआत करनी है और किस तरह से जारी रखनी है। अगला मेडिसिन जो है नंबर 5 में वो है जेनवोया। जेनवोया भी प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, इसका स्पेलिंग है GENVOYA और इसे भी HIV-1 fight करने के लिए यूज़ किया जाता है। और इसे यूज़ करते हैं एडल्ट्स और बच्चे जिसका वज़न कम से कम 25 किलो का हो, यानी कि 25 किलो के ऊपर के वज़न वालों के लिए, जिनको कोई और HIV-1 medicine अभी तक नहीं दिए हैं या जिनको अभी जो ART दे रहे हैं उसको बदलने की ज़रूरत है, उनको दे सकते हैं। इसका भाव है $4000 30 टैबलेट्स के लिए और इसका डोसेज जो होता है 1 टैबलेट पर डे का डोसेज होता है। अगला मेडिसिन है ओडेफसी, ODEFSEY। ये जो है गिलियड सायेन्सेस का छठा मेडिसिन है, नंबर 6। और ओडेफसी जो है ये प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है जिसे HIV-1 infection treatment के लिए यूज़ कर सकते हैं बच्चे और एडल्ट्स के लिए जिनका वजन 35 किलो या उसके ऊपर होता है और जिन्हें अभी तक HIV-1 medicine नहीं मिला है और उनके ब्लड में जो वायरल लोड है वो 100,000 कॉपीज़ पर ml से नीचे है।
और उन ऐसे भी लोगों को दे सकते हैं जिनका जो करंट आर्ट है उसको उनको चेंज करके दूसरे में जाना है, उनको भी दे सकते हैं। इसका भाव है $3,647 फॉर 30 टैबलेट्स और इसका डोसेज होता है 1 टैबलेट पर डे। तो दोस्तों, आज मैंने सिर्फ आपको 6 मेडिसिन हाई लेवल में बताई है। आगे जो वीडियो आएगा उसमें हर एक मेडिसिन का मैं डिटेल में बताऊंगा कि ये किस तरह से एक्ट करता है, उसके अंदर क्या क्या मेडिसिन है, मेडिसिन के अंदर क्या कंपोनेंट्स है और वो बॉडी के अंदर किस तरह से HIV को कंट्रोल करता है, उसके बारे में आपको डिटेल आगे चलकर और वीडियो बताऊंगा। अगला वीडियो जो है उसमें और 6 दवाई के बारे में बताऊंगा। इनके पास कुल 12 दवाइयां हैं। नेक्स्ट 6 दवाई जो है वीडियो नंबर 2 में आएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं इस वीडियो को अभी समाप्त करूँगा और मैं एक आपको छोटा सा मैंने एडवर्टाइजमेंट बनाया वो भी डाल देता हूँ यहाँ पर, क्योंकि मुझे पेट्रियन की भी ज़रूरत है, मुझे मेंबर्स की ज़रूरत है जो चैनल को सपोर्ट करें। अगर आप इंडिया में हो तो आप मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए और आपकी जो सहायता है उसकी वजह से ये चैनल आगे बढ़ती रहेगी। दोस्तों, आपको ये मेंबरशिप अभियान में मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस चैनल को सहायता देने की बहुत ज़रूरत है। आप यहाँ जो ज्वाइन बटन देखते हो, कोई भी मेरे वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन होगी और उस ज्वाइन बटन को आप अगर दबाओगे तो एक स्क्रीन इस तरह का खुलेगा जिसमें आपको 3 लेवल मिलेंगे मेंबरशिप बनने के लिए। तो पहला है प्योर सपोर्टर्स, दूसरा है सपोर्टर प्लस, तीसरा है मनी बैग्स। प्योर सपोर्टर के लिए सदस्य जो यहाँ है वो आपको इंडियन रुपीस में आएगी और आप ये ज्वाइन बटन, आपको सिर्फ ज्वाइन बटन दबाना है और डिटेल्स देने हैं बस। इसमें कोई कोड की ज़रूरत नहीं, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। आज ही ज्वाइन कर लीजिए मेंबरशिप में और हमारे चैनल को सहायता कर दीजिए। तो दोस्तों, यहाँ आप देखोगे हमारे जो 10 सदस्य हैं जिन्होंने मेंबरशिप लिया है उस तरह से, और मैं चाहता हूँ कि आपका भी नाम यहाँ पर जल्दी से जल्दी शामिल हो जाए। जल्दी से आज ही बटन दबा दीजिए, ज्वाइन बटन, और ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आपको ये गिलियड सायेन्सेस का पूरा डिटेल देखना है, पूरे 4-5 वीडियो जो मैं बनाने वाला हूँ वो पूरा डिटेल में देखना है, तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफाई बटन दबा दीजिए और चैनल को सहायता हो जाएगी, हमारी चैनल की संख्या भी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, इसके साथ आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। फिर आऊँगा आपके साथ दूसरा वीडियो लेकर जिसमें और 6 दवाइयों के बारे में बात करेंगे और इसके बीच बीच हम लेनाकापाविर के बारे में एक वीडियो बनाएंगे और भी कुछ नई समाचार आएगी तो उसकी वीडियो भी एक्स्ट्रा बना देंगे। तो दोस्तों, इसके साथ वीडियो यहीं समाप्त, फिर मिलेंगे। धन्यवाद।